द हिंदू अखबार ने ये छापा है कि ये जो समीक्षा बैठक हुई उसमें कहा गया कि मुख्यमंत्री विधायकों, कार्यकर्ताओं और नेताओं पर निर्भर नहीं है, बल्कि वो अफसरों पर ज़्यादा निर्भर हैं। 15 जुलाई को भाजपा के एमएलसी हैं और मुख्यमंत्री के ही शहर गोरखपुर से आने वाले देवेंद्र प्रताप सिंह हैं, उन्होंने अधिकारियों की मंशा पर उंगली उठाई और उन्होंने कहा कि सरकार की जो छवि है आखिर दिन प्रतिदिन आपकी उनको संबोधित करके लिखा कि ख़राब क्यों हो रही है, जब उत्तर प्रदेश के बाहर आपकी सरकार की तारीफ होती है तो प्रदेश के कर्मचारी विरोध क्यों कर रहे हैं। मुख्यमंत्री की छवि को ख़राब करने के पीछे उन्होंने प्रदेश के नौकरशाहों को जिम्मेदार बताया, कहा कि अधिकारी बेलगाम हो चुके हैं। श्यामलाल यादव की किताब का मैं जिक्र कर रहा था, जो the heart of power, the chief ministers of Uttar Pradesh, उसमें उन्होंने लिखा है कि राज्य में BJP की सरकारें जब जब आती हैं तभी तभी आप देखेंगे कि पार्टी में ज़मीनी कार्यकर्ताओं की एक कॉमन शिकायत रहती है कि ब्यूरोक्रेसी का दखल बढ़ गया है, ब्यूरोक्रेसी ही सरकार चला रही है। और ये सिर्फ योगी आदित्यनाथ की सरकार में नहीं हुआ, उसके पहले की प्रदेश की BJP की सरकार में हुआ, ऐसा उन्होंने लिखा है।
जब अधिकारियों को आगे बढ़ाते हैं, उनको खुली छूट मिलती है, क्योंकि तो उसके बाद अधिकारियों के जो अगर कहें कि वो बढ़ चढ़कर उन सब चीज़ों में पार्टिसिपेशन करते हैं, उसका एक उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ।
जी।
2019 के लोकसभा चुनाव हुए, उसके बाद उस लोकसभा चुनाव में lal krishna advani और murli manohar joshi ने चुनाव नहीं लड़ा था। एक अधिकारी जो मंत्री बने शहरी विकास मंत्रालय के, तो lal krishna advani और murli manohar joshi का जो बंगला है सरकारी, 30 पृथ्वीराज रोड और 6 रायसीना मार्ग, ये जनरल पूल में आता है। जनरल पूल जो होता है वो डायरेक्टर ऑफ स्टेट के अंदर आता है, जो शहरी विकास मंत्रालय के अंदर होता है। मंत्री जी नोट लेके गए गृह अमित शाह के पास और उन्होंने कहा कि ये बंगले हमको खाली कराने हैं दोनों। तो उन्होंने कहा कि क्यों? तो उन्होंने कहा नहीं, बंगले खाली कराने क्योंकि ये लोग चुनाव नहीं लड़े और इनका ये है। तो उन्होंने कहा कि ये खाली कैसे होंगे, उनके पास तो आ, जेड प्लस सिक्योरिटीज़ हैं और अडवाणी जी के पास तो आ, जो है एडवांस सिक्योरिटी लाइसेंस भी है, ए एस एल कहते हैं उसे। तो ऐसे में बंगला नहीं खा, अगर है तो उनको दिया जा सकता है सिक्योरिटी के उस पर बिहाफ पे कई लोगों को बंगले हैं कुलदीप।
हम्म।
तो उन्होंने कहा नहीं खाली कराने चाहिए। तो उन्होंने कहा कि आप जानते हैं कौन है वो, वो वरिष्ठ नेता हैं। तो गृह मंत्री अमित शाह ने एक लाइन यूज़ की थी, ये कहा था कि मैंने उनके दरवाज़ा खोला है लगभग 500 बार गाड़ी का और उस फाइल पे मैं साइन करूंगा।
जी,
अब आप सोचिए, एक अधिकारी मंत्री ये बात कह रहे थे, ये है पॉलिटिकली। अगर उस वक्त अमित शाह साइन कर देते, तीन दिन चार दिन की न्यूज बनती, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के मन में क्या संदेश जाता कि lal krishna advani का बंगला या murli manohar joshi जिन्होंने पार्टी को खड़ा किया, बनाया, उनके बंगले खाली हो रहे हैं और बाकी लोग सिक्योरिटी के नाम पे उनको बंगले दिए जा सकते हैं तो दिए गए हैं। ये है कहीं ना कहीं आपको ब्यूरोक्रेसी पे लगाम लगानी होगी, वो हो नहीं पाई उत्तर प्रदेश में। उसका खामियाजा जो है अब वो भुगता जा रहा है। मैं एक और एग्जांपल दे रहा हूं, अभिषेक भी इससे सहमत होंगे। परसों अभिषेक जानते हैं कि एक मीटिंग बुलाई योगी आदित्यनाथ ने दस विधान उप विधानसभा सीटों पर उपचुनाव को लेकर। उसमें जिन मंत्रियों को एक एक सीट पर लगाया गया है, दो दो मंत्री, तीन तीन मंत्री, सुपर थर्टी, उनको बुलाया गया, उनकी बैठक हुई।
तीन तीन मंत्रियों की एक एक सीट पे।
आप सोचिए, चुनाव को लेकर बैठक थी, कोई सरकारी बैठक नहीं थी, कैबिनेट की बैठक नहीं थी या कैबिनेट की सब कमेटी की बैठक नहीं थी या कोई उसमें सरकारी एजेंडा नहीं था। एजेंडा था दस सीटों पर उपचुनाव। उसमें प्रदेश अध्यक्ष को नहीं बुलाया, उसमें दोनों उप मुख्यमंत्रियों को नहीं बुलाया और उन दोनों उप मुख्यमंत्रियों की ड्यूटी भी नहीं लगाई है, और संगठन मंत्री को भी नहीं बुलाया गया उस बैठक में। चुनाव क्या मंत्री लड़वाएंगे या संगठन लड़वाएगा, सवाल यह है। अगर ऐसे ही चलेगा तो इससे रिफ्ट जो है ना वो बढ़ता है। ये सोचने वाली बात है कि रिफ्ट क्यों बढ़ रहा है, उसके कारण है ना, आप बैठक बुला रहे हैं चुनाव के मद्देनजर और उसमें संगठन का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, तो फिर क्या होगा?
संगठन को बुला ही नहीं रहे हैं।
क्या मंत्री जाके चुनाव जिता देंगे? संगठन बताएगा कि वहां हमको ये जरूरत है, इन दस सीटों के ये जातिगत समीकरण है या यहाँ पर हमारे को ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट रुके हुए हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं संगठन के लोग बताते हैं जाकर, हमारी वहाँ पर पार्टी की नीचे की इकाई की ये ज़रूरत है, इसमें हमको ये करना होगा।
ठीक बात।
वो नहीं हुआ। अब उसी को लेकर मैं परसों रात को बैठा हुआ था एक बड़े नेता के साथ उत्तर प्रदेश के, उन्होंने कहा बताइए आप चुनाव को लेकर बैठक बुला रहे हैं और संगठन के लोगों को बुला नहीं रहे, तो इससे जो दूरियां हैं वो खाइयों में तब्दील हो रही हैं।